परिवार के मुख्या का एक वर्स पहले एक्सिडेंट हो गया था जिसके कारण उसके दोनों पैरों में रौड डाली गई और वो एक साल से बिस्तर पढ़ है इस परिवार का बड़ा बेटा कक्षा बारवी का छात्र है छोटी बेटी कक्षा दस्वी में पढ़ती है और तीसरे नंबर का बेटा कक्षा पाच्वी में परिवार के मुख्या के बिस्तर पे होनी के कारण एक वर्सों से तीनों बच्चों की स्कूल की फीज जमा नहीं हो पाई लाचार और मजबूर परिवार नहीं नगर विधायक रवी शर्मा की सरनली विधायक ने उनकी मदद करते हुए स्कूल प्रबंदन से बात की और तीनों बच्चों की फीज को आधा कर दिया और अपनी निधी से पिता का भी ऑप्रेशन करवाया परन्तु ये रकम भी जमा करना साउपरिवार के लिए आसान नहीं था ऐसे में तमाम समाज सेवी और समाज के लोगों से संपर्ट साधा गया परन्तो समाज के लोगों ने कोई न कोई बहाना बना कर पल्ला जाड़ लिया वहीं चोराहे पर समाज सेवा करने वाले समाज सेवीयों ने भी कई बहानी किया और हाथ खड़े कर लिये जब इस पूरे मामली की जानकारी समाज सेवी का डॉक्टर मधूरीमा नायक और समाज सेवी टीचर्स ग्रूप की को हुई तो सोमवार को डॉक्टर मधूरीमा नायक ने स्कूल पहुंच कर कक्षा बारवी में पढ़ रहे साहु परिवार के बड़े बेटे की एक वर्स किफ अब बच्चे परिक्षा दे पाएंगे परन्तु अभी भी तीसरे बच्चे की फी जर्मा करना बागी है मदरमाजी क्या क्या आएगा अबने है नमशकर मैं डॉक्तर मधुरी माना इन जासी से जासी में के अविद्या नहीं जिसमें साहू परिवार के बच्चे हैं तीन बच्चे जो पढ़ाई करें उसमें पहना मच्च्चा इंटन में हैं दूसरी बेती हैं जो की है इस्कूल में बच्चों की एक्जेम्स आ गए है और उनकी जो परिक्षा की पीस्ती वो भी नहीं भर पाई बारबंकी जिले के विकासकंड हरक शेत्र के ग्राम दरावरपूर निवासी अजीत कुमार ने 2700 बॉक्स पर शहद उतपादन कर रहे पिछले कुछ वर्सों में प्रती बॉक्स शहद का उतपादन काफी कम हुआ तो अजीत ने ऑनलाइन अमेरिका चीन के मदुमक्खी पालकों से संपर्क किया और वाट्सअप मेसेंजर के जरिये प्रस्रिक्षन प्राप्त किया साल 2022 में भारत में पहली कृत्रिम रानी गर्वधारन गलाइड की स्थापना की ये कृत्रिम रूप से रानी मदुमक्खी में तीन चर्णों के चुनाओं के बाद का संसोधित सीमेंस से ड्रोन विधी से गर्वधारन कर्ट रहे हैं इसी प्रकार से तयार की गई रानी मदुमक्खी के बॉक्स में प्रतिवर्स 25-30 किलोग्राम की जगा अब 55-60 किलोग्राम शहद का उत्पादन होता है वहीं अजीत वर्मा ने बताया कि सबसे पहले ज़्यादा शहद उत्पादन करने वाले बॉक्स से ग्रोन विधी से नर्मदुमक्खी ले लेते हैं इसके बाद इसको लाइव ले जाकर उसका सीमन निकालते हैं जिससे नाइट्रोजन में करीब 45 मिनट तर डुबो कर रखा जाता है ताकि सीमन में nutrition बन सके इसके बाद लाइव में 9 माइक्रो लीटर सीमन रानी मदुमक्खी को इंक्यूबेटर से 3-4 दिन रखा जाता है ताकि वो अंडा देने के लिए तयार हो सके रानी मदुमक्खी की मांग जिले के साथ दिली पंजाब राजस्थान और मध्य प्रदेश के किसानों में जादा है यह किसान वार्टसप के जरिये हमसे संपर करते हैं और ओर्डर के अनुसार रानी मदुमक्खी भेजी जाती है साजहांपुर्ख पुलिस ने अलग जिले में करोरों की ठगी करने वाले नतवर लाल को घिरुफतार किया है पकड़ा गया नतवर लाल गयस अतरटी ओफ इंडिया का फोर्जी ओफिस खोल कर लोगों को करोरों का टेंडर देने के फोर्जी मैं पकड़े गए ठट के ठक के पास से केरल का आधार कार्ट, लाप्टॉप, गैस अथोर्टी ओफ इंडिया का फर्जी नियुक्ति पत्र और गेल के फर्जी मोहरे बरामध हुए हैं, फिलाल पुलिस ने पकड़े गए नत्वरलाल को जेल भीज दिया है, दरहसल निकोही छेत् गैस अथोर्टी ओफ इंडिया का एक फर्जी ओफिस काम कर रहा था, जिसे रामनरे शुकला उर्फ रामस्वामी संचालित कर रहा था, रामस्वामी खुद को गैस अथोर्टी ओफ इंडिया का पर्योजना निदीशक बता रहा था, पकड़े गए नत्वरलाल ने छेत्र क के 25 करमचारियों को फरजी नियुक्ति पत्र भी जारी कर दिये थे देराथ पुलिस ने छापा मार कर नटवरलाल रामस्वामी को गिरफतार कर लिया है कार्याले की तलाशी लेने पर वहां से लाप्टॉप गैस अथार्टी ओफ इंडिया के फरजी नियुक्ति पत्र और मोहरे बरामध हुए जानकारी करने और पूछताक में पता चला की पकड़ा गया नटवरलाल हर दोई जिले के शाहबाद का रहने वाला है जो इससे पहले हर दोई और साजहंपुर में लगबग 12 करोर की ठगी क कर चुका है ठगी के एक मामले में वो जेल भी जा चुका था पुरी वेठना जाज की गई और उसके राल नरेस के आपिस की इंधाज की गई वह वह स्थाने इदकारी बताकर कुछ लोगों उसने नहीं रखा था फजी तरीके से इनको नुक्ती पस भी आता कंपनी को उसने है और मेरा निगोई में यहां ओलान नाम से जनसे बागेंद छनते बागें पंदा साल होगा है और यहां अपर हम निगोई में वाइफाई सर्विस भी जेते हैं यहां पर पबिलिक और धुबी अनकोंटर प्रकेंटे को वह वो ऑपने जनसे बागेंद के कामों से आती है यहां फिर हम से वाइफाइ कैसनल ने लिग लिए आती है गैस कानपुर में एक युवक सरक के किनार स्कूटी खड़ी करके ट्रेन के आगे कूद गया जिससे ट्रेन की चपेट में आकर युवक की मौत हो गए आपको बता दे कि कानपुर के सिसा मौत हाना छेतर के अंतरगत जरीब जोगी क्रॉसिंग पर एक युवक ने ट्रेन के आगे कूद कर अपनी जान दे दी जब आसपास के लोगों ने देखा तो युवक को देख कर सभी के होस उड़ गये जब तक कोई उसे रोग पाता तब तक युवक ट्रेन के आगे कूद कर जान दे दी है जिसके स्कूटी रोड के किनारे खड़ी थी जानकारी करने पर पता चला कि मरे तक कानपूर का ही रहने वाला है जिसके उम्र 45 वर्स है और मदन गुपता नामक से पहशान हुई है जिन्नों ने कालिंदी एक्सप्रेस ट्रेंड के आगे कूद कर जान दे दिये खुदखुशी करने की का सही कारण अभी तक पता नहीं लगपाया है लेकिन उनके परिजनों को सूचना दे दी गई है वहीं पुलिस निशब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया है बाकी आगे की कारवाई जा रही है वहीं युवक की मौत से परिजनो परिजनों से बातचीत हो गई है उन्हें समझा दिया गया है मौके पे शांती व्यवस्ता कायम है कोई ऐसी दिकत नहीं है प्रेंड रूट को चालू कर दिया गया है ट्रें सामाने रूट से चल रही है कानपूर पुलिस कमिशनर अखिल कुमार कानपूर का चार्ट समभालते ही शहर में हो रही समस्याओं को समझ कर उसके निस्तारन के लिए लगाथार काम कर maintenant कर रहे हैं वही घंटागर सूतर खाना व्यापार मंदल अध्यक्ष से बात कर अतिक्रमन हटाने को कहा गया। साथी घंटागर चौराहे से टाइट मिल चौराहे तक मैं फोर्स पैदल रूट मार्च भी किया गया। कि मैं अभी नया हूँ मैं आज इसलिए निकला की ट्रैफिक कानपूर सायर की प्रमुक समस्या में चिनित किया गया। मैं पिछले तीन-चार दिन में जितने लोगों से इंट्राइक कर रहा हूँ एक्रास डिफरेंट सेक्शन अफ ससाइटी उन्होंने ज्यादा तर लोग ने नाइन आट आट टेन पीपल कह रहे हैं किस ट्रैफिक के में समस्या अच्छी बात है कि बहुत अच्छा काम हुआ मैं पिछले कुछ दिनों में कानपूर में बहुत इन्नोवेशन हुए हैं एनलेटिकल स्टेडीज हुई हैं ग्राउंड इंप्लिमेटेशन हुआ हैं स्टेरिंग कपटी हैं तो एक फ्रेमवर्क हमारे पास एक आगे कैसे काम करना है उस पे बना हुआ हुआ है कानपूर प्रेस क्लब में प्रेसवार्था का आयोजन के आ गया जहाँ आपको बता दे के फुटवेर डिजाइण आडवलप्मेंट संस्थान राइबरेली में संचालिद दो पाठीकर्मों में प्रवेश की प्रतिया शुरू हो गई है संस्थान में संचालित पाठेकर्म में प्रवेश के लिए 5 मई तक आउनलाइन आवेदन किया सकते हैं ये आवेदन FDDIndia.com पर लॉग इन करके कर सकते हैं प्रवेश के लिए देश के 32 शहरों में प्रवेश प्रजीक्षा का आयोजन किया जाएगा कानपूर प्रेस क्लब में प्रेसकार पार्टा करते हुए संस्थान के छात्र मामले के प्रभारी नलीन पांडे ने बताया कि भारत सरकार के वानीचे एवं उद्योग मंत्राले के अंतरगत फुट वेर डिजाइन एंड डेवलोप्मेंट संस्थान देश के बारवे स्थान पर संचाली थे यह संस्थान इंस्थ्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंट का दर्जा प्राप्त संस्थान है उत्तरत्रदेश में यह दो स्थानों पर है पहला नोईडा और दूसरा में लीव दो कोर्च चारवस यह अग्धी के बैचलर ओफ डिजाइन फैशन डिजाइन एंड प्रोडक्शन में प्रवेश के लिए आवीदन किया जा सकते हैं इन कोर्स में प्रवेश के लिए किसी भी स्ट्रीम से बार्वी पास अथ्वार, इस वर्ष बार्वी की परिशा में बैठ रहे ये आवर्शक है मेरा नम सीमा आदू है, मैं FDDI, Putware Design and Development Institute से हूँ ये एक Central Government का Institute है, जो कि Ministry of Commerce and Industry, Government of India के अंतरगत काम करता है हम यहाँ पर हमारे admission process स्टार्ट हो गया है, इसकी बारे में हम जानकारी देने के लिए यहाँ पर आया है हम FDDI में admission process स्टार्ट हो गया है, 25 अक्टूबर से स्टार्ट हो गया है और 20 अप्रेल लार्स डेटर फॉर्म बढ़ने की तो जो भी छात्र इंटेस्टेड है, फुट्वे डिजाइनिंग, फैशन डिजाइनिंग, BBA in Retail and Fashion Merchadise, MBA in Retail and Fashion Merchadise में जो भी छात्र इंट्मिशन लेना चाहते हैं, वो हमारी वेबसाइट पर जाकर के पॉंफिल कर सकते हैं राइवर रेली में मुख्यमंत्री योगी अधितनात का भूमाफियों के खिलाफ लगातार एक्शन जारी है उन्होंने सभी जिला अधिकारियों को निदेशित दे आये कि राजस्वर मामले में कोट में लंबित, मामले को जिले में जल से जल निप्टाया जाए वहीं इसी एक बानगी आज देखने को मिली है आपको बताते चले कि कई वर्सों से तलाब की जमीन पर काविज भूमाफिया पर आज जिला प्रशाशन का डंडा तहसीलदार सदर ने आज जमीन से बेदखल करने के साथ ही करोर रुपे का जुर्माना लगाया है मामला सदर तहसील छेतर के लखनो प्रयागराज एनज 30 मार्क पर सराय दामु गाउं के पास स्थित पेट्रोल पंप का है जहां भूमाफिया मुहमद हसनैन पुत्र मुहमद हफिज निवाशी काहोरो का अड़ड़ शहर कोतवाली ने करोर रुपे की कीमत की लगबग पौने दो बिगहा तलाब की जमीन पर कूट रचित दस्तावेश तयार करके अवैध पेट्रोल पंप का निर्मान कर लिया था वूमाफिया मुहमद हसनैन लगबग 17 साल तक जिला प्रशासन को गुमरा करता रहा लेकिन जिला दिकारी हर्शिता माथूर के निदेशन के बाद तहसील प्रशासन एक्शन मोड में आ गया इसके बाद मुहमद हसनैन के द्वारक करोरो रुपे की कीमत की जमीन पर बनाए भूमाफिया असनैन के उपर हुई कारवाई से जिले के भूमाफियों में हड़कम पच गया है उतर प्रदेश के दबंगों में योगी सरकार का भय नहीं रहा ऐसा ही मामला कानपूर से आ रहा है जहां देर रात कल्यानपूर थाना छेतर में तैनाद, ALIU कर्मी धर्मेंद रियादों के बेटे सनियादों अपने साथियों के साथ मिलकर युवक को परेट चोराहे से इनोवा गारी में उठा कर ले गया और बेल्ट और इंटो से जमकर पीटा और फिर हवाई फाइरिंग भी की जिसके कारण पीडित को सुनाई नहीं दे रहा है युवक के शरीर पर गंभीर चोटे आई है पीडित वेक्ती द्वारा लेखी तहरीर पर पुलिस कारवाई करने की बात कर रही है अब देखना ये होगा कि कानपुर पुलिस की तरफ से कितनी कड़ी कारवाई होती है या मामले को ऐसे ही शांत कर दिया जाएगा और दबंग इसी तरह से दबंगई करते रहेंगे वही लोगों की माने तो कल्यानपुर के पन की चौकी में तनाथ LIU कर्मी धर्मिद्र यादो के पुत्र सनी यादो पिता का रौप दिखा कर जम कर गुन्नागर्दी करते ही रहता है इस संबन में ये वताना है कि आयूज दुवेदी नामा के क्रट्रे में आरोप लगा है कि सनी यादो और उनके कुछ साथ की द्वारा इनके साथ मार पित की गई है इनका ये कहना है कि परेड से इनको उठाकर जाड़ी में दे जाएगा और बाद में मार पित करते हुए इनको केसा चवराहे पर छोड़ दिया गया यह भी ग्यात हुआ है कि पुरो में एक अभ्योकर सनी यादो फिर द्वारा पंजीतित कर आए गया था इसमें आई इस दिवेदी भी नामगत है जो भी संगली प्ता इसमें थी बढते हैं अंगली खबर के और अगर आप ब्रांडेट मसालों के शौकीन है तो आप साओधान हो जाएं क्योंकि ब्रांडेट मसाले गुनवत्ता के मानक पर खरे नहीं उतर रहें रायबरेज जिले में विक्रही नकली मसाले को चेक करने के लिए जिला खाद्य सुरक्षा अधिकारी की टीम ने अपने फूट सेप्टी विल द्वारा जब ब्रांडेट मसालों की जांच की तो उसमें वो मानक पर खरे नहीं उतरे आपको बताते चले कि रायबरेली की खादे सुरक्षा विभाग की टीम से अपराजिता तिवारी द्वारा फूट सेप्टी वील द्वारा बनी वैन में जांच की गई तो मसाले की गुनवत्ता मानक के अनुरूप नहीं निकला खराब रिपोर्ट आने के बाद मसाले को रायबरेली के बाहर बढ़ी लैब में भीजने को का फैसला लिया गया है अशोक मसाले की जाँच में पाया गया कि पीसी धनिया और पीसा मिर्च सबजी मसाले सहित अनने सभी उतपादों की बकायता जाँच की गए जिसमें पीसी धनिया और मिर्च पाउडर में मिलावट पाई गई है खादे सुरक्षादिकारी अजीत कुमार ने बताया है कि पहले जांच में ये मसाले गुनवत्ता परक्त नहीं पाए गए अब इनको जांच के लिए आगे लाब में भी जजाएगा और इन मसाले पर रोक भी लगाई जाएगी लेकिन जिस तरह से ब्रांडे मसालों के नाम प खोल कर प्यक को खोल कर जाच किया गया है अभी हमारे ये फूट सेप्टी और वील गारी को केमिकल से एक्वीड किया जा रहा है कि प्रिमिटिव तवर पर मेरे खादि सुरक्षा दिकारी गन केमिकल का प्रियोग करके टेस्ट कर रहा है हर दोई में घर में भीशन आग लगने का कारण शौर्ट सर्कृट बताया जा रहा है वहीं आग लगने से घर का घरेलू समान जल कर खाक हो गया सूचना पर पहुची अगनी शमन विभाग ने आग पर काबू पाया आग से बड़ा हादसा होने से टल गया जिससे घरवालों ने रहत की सांस ली मामला शहर कोतवाली छेत्र के बग्यापुर्वा 52 चुंगी का है श्रावस्ति जिले के कट्रा में मुरारी बापु जी का श्रीक रामकथा 13 से 21 जन्वरी तक भवे कारिक्रम का आयोजन हो रहा है कट्रा के चेत्वनस मारक सामने प्रेटन में मुरारी बापू की रामकथा कारिक्रम आयोजनचा की जाएगी वहीं डिएम पृतिका शर्मा और सपी घंश्याम्च रसया ने कारिक्रम स्थल का चाय जा लिया साथ ही कारक्रम जथल पर सभी तैयारियों को पूर्ण करने ही तू संबंधित अधिकारियों को निर्देश भी दिये इसके साथ ही कथा में पडोसी रास्ट्रे नेपाल साइत अन्य जिलो के द्वारा प्रतिभाग करने की संभावना है आयोजित कथा में अरजक्व तत्वद पर पैनी नजर रखने के लिए SP ने पुलिस अधिकारियों को निर्देश दिये हैं कथा कि संपून परिशर पर CCTV और ड्रोन कैमरों से निगरानी की जाएगी सुरक्षा के मदे नजर आने जाने वालों के लिए लाइट बैरिकेटिंग से परिशर को लेस्ट किया जाएगा ललिदपूर में अरजक्व तत्वद ने एक बाइक को आग के हवाले कर दिया जिससे बाइक जल कर खाक हो गई आरोप है कि युवक देर राट टीवीस की बाइक बाहर खड़ी करके बहन के हाँ अंदर शोग गया था देर राट में अरजक्व तत्वद ने उसकी बाइक को आग की हवाले कर दिया जिससे बाइक जल कर खाक हो गई सुत्रों की माने तो ऐसी घटनाएं पहले भी घटित हो चुकी है अब इस घटना के बाइक अपने घर के बाहर खड़ी करने से दर्मश्यूस कर रहे हैं मामला सदर कोत्वाली अंतरगत मोहला नहरू नगर का है भगवान राम के प्रान पतिस्था को लेकर पूरे यूपी में खुशिया मनाई जारी है तो वहीं जोती पिठाज धिश्वत जगत गुरु संक्राशारे स्वामे अवी मुक्तिश्वरानन सरस्वती ने अयोध्या ना जाने को बोला है उनका कहना है कि जब तक भारत की धर्ती से गौहत्या का कलंक मिट कर गौमाता को राश्रमाता घुशित करवाने के बाद ही वो राम मंदिर का दर्शन करना चाहेंगे यूपी जोडो यात्रा के संपन होने के बाद कॉंग्रेस के यूपी अध्यक्ष अजयराय अपनी ग्रेश छेदर वारा नसी लोटे जहां उन्होंने काशी विश्वनात काल भैरो और बड़े गनेश जी के दर्शन और पूजा पाट किये इसके साथ ही अजयराय ने कहा कि मोहबत का संदेश देती हुए सहारनपूर से लखनव तक चली यूपी जोडो यात्रा के मार में जन्मानस का अभूत पूर सने और अपनापन मिला जोडने के सफर का यात्रा गवाही दे गया कि देश प्रदेश या कहने करने का मन बना लिया है कि जोड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया निश्चित रूप से पूरे यूपी जोडो यात्रा के दोरान भाजबा के प्रती आमजनों में जनाक्रोष था कॉंग्रिस पार्टी के प्रती आमजन्मानस का समर्थन और सने इस पार्ट का पुक्ता सबूत है कि कॉंग्रिस के प्रती लोगों का समर्थन बढ़ रहा है जिसका असर आगामी लोगसभा चुनाओ में निश्चित रूप से दिखेगा हम सब लोग बनारस से 15 तारिक को काशी से बाबा के दर्बार से हम लोग ने संकल्प लिया था यात्रा बाबा सा कुशल हम सब की कराईएगा यू यूपी जोड़ो यात्रा जो सहारनपुर से माशाकुम्री के दर्शन करके लखनव में समापन वच्छे तारिक का आज हम से पहले लखनव से आए तो पहले बड़ा गणेश फिर उसके बाद बाबा काल वेरो आज बाबा विच्छनात के दर्बार में उस संकल्प को पूरा करके अब यहां से घर को प्रस्थान करेंगे निर्वग्न पूरी पूर्ण हुई कहीं पर कोई वैवधान नहीं हुआ को कोई दिक्कत नहीं आई बहुत अच्छे से बाबा के गरपा से पूरी यात्रा में सभी लोग सकुसल यात्री अपने घर को गए और सब ने को बाबा का शिर्वाद मिला उनकी गरपा बनी रही वारा नसी के आदमपूर थाना छेत्र के कोईला बाजार इलाके में मंगलवा को उस समय हडकम मच गया जब एक दुकान में आग लग गई दो मंजिडा मकान में नीचे बनी दुकान में धमाके के बाद आग लगने के बाद जब लोगों को ये पता चला कि यहां वैद घरेलू गैस रिफिलिंग का काम होता है तो लोग अन्होनी से घबरा गए वहीं पुलिस और फाय सर्विस ने आग पर काभू पाया तो अंदर दो शब मिले शवों को पुलिस ने मौश्री भेज दिया FSO फाय स्टेशन ने बताये कि इस तुकान में कैस सिलिंड रिफिलिंग और बेचने का काम होता है यहां विसफोर्ट के बाद आग लगी थी इसमें दो लोग जो काम कर रहे थे उनकी मौद दम घुटने और जलने से हो गई आगरा में जी आरपी पुलिस ने सराहनिये क्राम करते हुए चोरी और गुम हुए 721 मोबाइल फोन बरामत किये हैं मोबाइल की अनुमानित की मतलग भग एक दिसमलव 44 करो रुपे बताई जा रहे हैं वहीं मोबाइल फोन पाक कर लोगों के चहरे खिल गए आगरा जी आरपी लाइन में बुला कर लोगों को मोबाइल फोन सौपे गए एस पी जी आरपी आदी तिल लांगे ने मोबाइल फोन बाटे हैं कि अपर पुलिस महानिदेशक महोदे के देश में एक विशेश अभियान चलाया गया है जिसमें अगस्त मा से लेके दिसंबर 2023 तक चार महीने का अभियान में टोटल साथ सो एकिस मोबाइल रिकवर किये गए हैं यह वो मोबाइल से जो मिसिंग मोबाइल इसमें जो विशेश अभियान में जो पूरे भारत में चाहे वो हैदराबाद हो बैंगलोर हो या फिर नॉर्टीस्ट हो कहीं से हर जगे से हमारी टीम भीजी गई बहां लोगों से बहुत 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 किया गया है वहीं पहले दुकानों से लिए गए खादपदार्थों के जांच के नमूने लखनों भेजे जाते थे लेकिन अब इस वैन के आज आने से कुछी घंटों में खादपदार्थों की जाच की जाएगी तथा जांच के बाद जो भी निश्कर्ष निकलेगा उसी अधार पर सं दुकानों के डिया अजयार होइं सवारयों में चीक पुकार मच गए हासे की सूचना पर मौके पर सिफसेना की जिला प्रमुक चौदरी वीर सिंग पहुंचे घायलों को एम्बुलेंस की मदस से सिस्सी स्याओं में भर्तिकराया गया सोललों की हालत छे लोगों की हालत गं भी देखते हुए जिक्त चेकित्सकव ने जिला अस्पिताल के लिए रैफर कर दिया मामला थाना चंदपूर के गजरॉला मार दर्बाडा इलाके का है जिक्त चंदपूर के दिना आठ जनूरी दोबजे समय लगवग दोभार दोबजे दर्बाडा गाहों के पास चंदपूर की तरफ से आ रहे हैं रोडवेज बसमें एक ट्रेक्टर टाली को जिस पर कुछ बैक्ती सवार थे ओबर ट्रेक करने के दर्वान पीशे से टक्कर मार जिसमें 15 लोग खायल हो गया, 10 लोगों को सियसी से उप्चार के दोरान घर भेज दिया गया, बाकि 5 लोगों को जीला हिक्तार 29 रिफर दिया गया था, जिनकी तिती अब ठीक है, F.I.R. पंजी दुप कर लिया गया है, सेज बजानी करवाई नेमित रूप से प्रचलित है तो फिलाल के लिए इस पॉलेटन में इतना ही बने रहे हैं हमारे साथ और देखते रहें न्यूस वाल इंडिया